Hello my dear students, आप सभी का हार्दिक स्वागत है कक्षा सात्मी के e-learning हिंदी के third language के कक्षा में तो students आज से हम third language के term का syllabus start कर रहे हैं बहुत सारे students मुझसे जानना चाते हैं कि exam के बारे में तो students exam के बारे में जो भी आपको जानकारी चाहिए वो आप स्कूल के official website से देख सकते हैं यह आप मुझसे प्लीज मत पूछिए क्योंकि इसका जवाब आपको वही से बहतर मिल पाएगा तो आज से हम लोग term स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहला जो term के लिए chapter हम पढ़ने वाले हैं वो आपके book का chapter number 4 है जिसका नाम है मीठे बोल ठीक है यह मीठे बोल जो है एक कवता है इस कवता को हम stanzas में डिवाइट करके पढ़ेंगो मीठा होता खस्ता खाजा मीठा होता हलुआ ताजा मीठे होते गटे गोल सबसे मीठे मीठे बोल मीठे होते आम निराले मीठे होते जामुन काले मीठे होते गन्ने गोल सबसे मीठे मीठे बोल तो मीठे बोलने का जो गुड साइड है वो यहां पर समझाया गया है मतलब मीठा बोलने से क्या होता है मीठा बोलने के क्या गुड मतलब अच्छे गुण है क्या फायदे है क्या गुड इफेक्ट्स है यह हमको इस कवता के जरीए बताया गया है तो मीठा बोलना इसका इ कुछ मीठे खाने से किया गया है कैसे मीठा होता खस्ता खाजा खस्ता खाजा मतलब जो क्रांची क्रांची सा खाजा आप लोग जानते हैं कि पुरी का स्पेशल मिठाई है वो बहुत मीठा होता है वो तो मीठा है ही मीठा होता हल्वा ताजा जब आप सूजी का हल्वा बना होता है वहां भिप बहुंच होता है मीठे होते गटोलगोल जो गटो बहुत 되는 है यह सबसे मीठे माई शबता है है खाजा हल्वा गट्य इन सबसे मीठा क्या है स्टूडेंच इन सबसे मीठा है तो सबसे हैं तो उस आपके बात की मिठास आपके मतलब दिये गए उनको स्वीट डिश से ज़्यादा एफेक्टिव होते हैं ठीक है उसके बाद बोला गया है मीठे होते आम निराले जो आम है अभी गर्मी का मौसम है आप लोग आम खा रहे हैं तो आप जानते हैं कि आम कितने मीठे होते हैं है ना मीठे होते जामुन काले जो काले काले जामुन होते हैं जिनको कहते हैं ब्लाक बेरीज कितने मीठे होते हैं व बनता है वो जो हम लोग खाते हैं वो भी तो कितना मीठा होता है तक कि उसी से तो चीनी बनती है लेकिन इन सबसे मीठा भी मीठा भूल है ठीक है नेक्स्ट क्लास में हम बाकी के स्टांदर्स को पढ़ेंगे आज के लिए इतना ही हैनेवाद